आपकी पार्टी के लोग भी कह रहे हैं कि काफ़ी ज़्यादा भीतरघात हुआ है यहाँ पे। कुछ नेताओं ने, कुछ आप ही के पार्टी के कार्यकर्ताओं ने, काफ़ी सीनियर कार्यकर्ताओं ने पार्टी के अगेंस्ट जाके काम किया। क्या लगता है कि लीड्स ज़्यादा हो सकती थी और यहाँ से?
हमारे कुछ इस तरह के भी नेता जो अपने आप को आ, हमेशा ही एमएलए के कैंडिडेट समझते हैं, उनको उनका काम सिर्फ एमएलए बनने तक है, उनका पब्लिक के साथ जोड़ने का कोई मतलब नहीं है, पब्लिक जोड़ने से उनको कोई आ, मतलब नहीं रखता।
आने वाले समय में Sarkaghat BJP में बड़ी खलबली की आशंका, उम्मीद की जा सकती है।
नहीं, ऐसा मुझे नहीं लगता। हम सब लोग जो Sarkaghat से भारतीय जनता पार्टी की जो एक टीम है उसको फिर से रिग्रुप करेंगे।
उसके बाद बहुत एक कंट्रोवर्सी कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट्स आई थी आपके खिलाफ भी, फेसबुक पे काफ़ी लोग लिखते रहते थे, आप भी उनका जवाब देते थे, फिर आप खुद भी उस कंट्रोवर्सी में फंस गए। लोग कहने लगे कि इतने बढ़िया मार्जिन से जीते हैं, पूरा इलाका इलाका वासियों का इनको सपोर्ट मिला है, पर इस प्रकार की आप बातें लिख देते हैं कि जो मतलब उन्हीं के, जिसे कहते हैं कि जैसे हम टीनेजर्स या जो कॉलेज के लड़के होते हैं उस प्रकार से आप कुछ भी लिख देते थे आप भी, तो वो क्या कौन सा दौर था? अभी बंद हो गया है कि अभी भी जारी है वैसा?
हम सही के लिए लड़ते हैं और सही के लिए लड़ते भी रहेंगे आगे भी, और कोई हमारे लिए गलत लिखेगा तो गलत सुनना भी पड़ेगा।
इसकी काफ़ी चर्चा हो रही है कि पॉलिटेक की भूमि कहाँ मिलेगी, और ऐसा लोग कह रहे हैं कि आप चाह रहे हैं कि वो इस तरफ रहे, भद्रवाड़ वाले इलाके में रहे। तो
तो मेरे लिए इलाका भद्रोता एक ही है, मैं इसको एक ही नज़र से देखता हूँ, कोई किसी को कोई प्रायोरिटी नहीं है।
मतलब आप कहीं भी बन जाए, आप उसके लिए एग्री हैं?
दूसरी हाँ, कोई मुझे कोई इशू नहीं है। और आपको इनपुट दिलाना चाहता हूँ जो शायद आपको नहीं पता हो, क्षेत्र की जनता को नहीं पता हो। बड़े समय से एक डिमांड थी कि इलाका भद्रोता में एक पुलिस स्टेशन हो, एक पुलिस चौकी हो।
कितना, कितनी दावेदारी आपकी, कितनी आप क्या मानते हैं, कितनी मजबूत है आपकी दावेदारी नेक्स्ट ईयर टिकट मिलने के लिए? आप क्योंकि H R T C development authority के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर भी हैं, और ये सवाल आपसे पूछना वाजिब रहेगा। अभी एक रिसेंटली एक कंट्रोवर्सी यहाँ पे आई है कि Sarkaghat की काफ़ी बसें जो हैं वो धर्मपुर डिपो में लगा दी गई हैं, वहाँ का स्टाफ भी वहाँ पे ट्रांसफ़र कर दिया गया है। काफ़ी रोष है यहाँ लोगों में भी, विपक्ष इस मुद्दे को काफ़ी अच्छे तरीके से भुना रहा है। इस पे क्या कहना है कि इस तरीके की एक नाइंसाफ़ी हो रही है क्या Sarkaghat के साथ?
हमारे गांव की महिलाएं, हमारी बहनें, उनको जिस तरह से समझाते हैं वो समझ जाती हैं, लेकिन जो सही बात है, तथ्यों पे आधारित बात है, वो मैंने आपको बताई है।
नमस्कार दर्शकों, स्वागत है आपका इस स्पेशल इंटरव्यू में। और इस वक्त मैं हूँ भद्रोता इलाके में। जी हाँ, Sarkaghat का भद्रोता इलाका काफ़ी खूबसूरत ये इलाका है। मैं आपको थोड़े से विजुअल दिखा दूँ जहाँ मैं बैठा हूँ इस वक्त। आ, ये इलाका है थोना पिंगला जिसे कहा जाता है। पिंगला की तो एक बहुत ही मशहूर ब्रीणा प्रथा की एक कहानी बहुत मशहूर रही है, उस पर फिल्में बनी है। और ये काफ़ी खूबसूरत एरिया इसे कहेंगे भद्रोता का। और क्योंकि मेरा अपना ये गृह क्षेत्र है तो इसीलिए मेरी विशेष रुचि रहती है यहाँ पे पॉलिटिक्स में जो भी लोग जुड़े हैं उनके साथ भी और क्षेत्र के डेवलपमेंट को लेकर भी। और इसीलिए आज एक बार मैं फिर अपने क्षेत्र में हूँ और मेरे साथ में थौना वार्ड के जिला परिषद चंद्रमोहन शर्मा जी हैं जिनसे कुछ जानेंगे, काफ़ी दिन हो गए जब से जिला परिषद के इलेक्शन हुए थे पीछे पंचायत के, उसके बाद से हमारी बातचीत कोई और इंटरव्यू हुई नहीं और अभी काफ़ी कुछ है इनसे पूछने के लिए इलाके की डेवलपमेंट को लेकर, सरकाघाट के डेवलपमेंट को लेकर, साथ ही साथ जो रिसेंटली इलेक्शंस हुए उनके ऊपर भी। और साथ में आपको बता दूं, ये एच आर टी सी जो बस स्टैंड डेवलपमेंट अथॉरिटी होती है उसके member sir board of director, उसके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर हैं। साथ ही साथ रेसलिंग फेडरेशन के अध्यक्ष हैं Himachal के, क्योंकि खेलों में इसकी काफ़ी रुचि रहती है और खेल परिषद के भी सदस्य हैं ये Himachal के। और इसीलिए अभी भी मैं आपको बताऊं तो यहाँ एक टूर्नामेंट हो रहा था क्रिकेट का, तो उसका उद्घाटन करके आ रहे हैं बच्चों, जो यहाँ जो युवा हैं Sarkaghat के, वो आ, कोई भी टूर्नामेंट यहाँ इस पूरे इलाके में होता है तो इन्हें बुलाना कोई भूलता नहीं है। और ये अपने में अच्छी बात है, युवाओं को इस प्रकार का सपोर्ट दिया जा रहा है। चंद्रमोहन शर्मा जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस इंटरव्यू में।
आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद। Pole Star की पूरी टीम जिस तरह से काम कर रही है, एक खुशी की बात है कि Himachal का कोई न्यूज़ चैनल और कोई टेलीविज़न चैनल इस तरह से नेशनल स्तर पर जाने के लिए कोई है तो आपका न्यूज़ चैनल है। इसके लिए आप भी बहुत बड़ी बधाई के पात्र हैं।
Thank you thank you sir, thank you. शुरुआत करते हैं रिसेंट इलेक्शन से और आ, जो इनपुट मेरे पास आते हैं यहाँ से, ऐसा काफ़ी नेता लोग यहाँ बोल रहे हैं और आपकी पार्टी के लोग भी कह रहे हैं कि काफ़ी ज़्यादा भीतरघात हुआ है यहाँ पे। कुछ नेताओं ने, कुछ आप ही के पार्टी के कार्यकर्ताओं ने और काफ़ी सीनियर कार्यकर्ताओं ने पार्टी के अगेंस्ट जाके काम किया। क्या लगता है कि लीड्स ज़्यादा हो सकती थी और यहाँ से?
देखिए, लोकतांत्रिक प्रणाली के अंदर हम सब लोग जी रहे हैं। लोकतांत्रिक हमारा देश है, वोट देना अपना अधिकार है। लेकिन जो हमारी बड़ी पार्टी है, जैसे हमारे Himachal में दो बड़ी पार्टियां हैं, भारतीय जनता पार्टी है, कांग्रेस पार्टी है, सब लोग अपनी पार्टी के लिए काम करते हैं। मैं बहुत समय से राजनीति में नहीं हूँ, लेकिन जितने भी समय से मैं राजनीति में हूँ, इस बार का जो इलेक्शन है ये थोड़ा सा अलग था। एक तो सरकार का चौथा साल था, थोड़ा महंगाई का भी मुद्दा था, थोड़ा संभवतः एंटी इनकम्बेंसी भी होती है। रही Sarkaghat की बात, तो Sarkaghat में पिछले वाले जो हमारे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के इलेक्शन हुए थे उसमें करीबन इकतीस हज़ार की यहाँ से लीड गई थी। इस बार हम उस लीड को तो बरकरार नहीं रख पाए, लेकिन फिर भी हमने Sarkaghat से लीड दी है। सतारह कंस्टिट्यूंसियों में से अगर जो लीड वाली छः सात कंस्टिट्यूंसी हैं उसमें Sarkaghat का नाम है। परंतु ये जो लीड Sarkaghat की करीबन तीन हज़ार की है, इस लीड को दस हज़ार तक हम लगा के चल रहे थे और ये हो भी सकती थी अगर कुछ लोग हमारे पार्टी के ही कुछ लोग, कांग्रेस के लोगों ने अपने लिए काम किया, सब लोग बधाई के पात्र हैं, उनकी टीम ने अच्छा काम किया, मैं उनको भी बधाई देता हूँ। लेकिन हमारी पार्टी के ही कुछ कार्यकर्ता, कुछ लोग बड़ी बड़ी जो यहाँ से बड़े बड़े नेता माने जाते हैं, वो पार्टी के साथ होते हुए भी पार्टी के साथ नहीं थे। वो बाहर से तो साथ से, लेकिन भीतर से पार्टी के साथ नहीं थे। कुछ ही समय में आपके सामने उसके जो इनपुट्स हैं वो सबके यहाँ ज़ाहिर हो जाएँगे। हमारे कुछ इस तरह के भी नेता जो अपने आप को हमेशा ही एमएलए के कैंडिडेट समझते हैं, उनको, उनका काम सिर्फ़ एमएलए बनने तक है, उनका पब्लिक के साथ जुड़ने का कोई मतलब नहीं है, पब्लिक जोड़ने से उनको कोई आ, मतलब नहीं रखता। कोई आदमी अगर पब्लिक जोड़ रहा है, पब्लिक किसी के साथ जुड़ रही है, तो वो उसको पीछे खींचने के लिए आ जाते हैं ताकि ये आगे ना चले जाए। उनको पार्टी से कुछ लेना देना नहीं है। हम जनसभाएं करवाते हैं, हम कार्यक्रम अरेंज करते हैं, हम पब्लिक को इकट्ठा करते हैं, तो कुछ इस तरह से भी लोग हमारी ही पार्टी में हैं जिनको आके सिर्फ कुर्सी पे बैठना होता है, धरातल पे उन्होंने कोई काम नहीं किया है। मैं बेबाक बोल रहा हूँ, मैं अगर समय मिलेगा तो मैं प्रदेश कार्यकारिणी में भी और माननीय मुख्यमंत्री को भी और जहाँ जहाँ तक होगा हम आवाज़ पहुँचाएंगे कि अगर हम हमारी अगर जो लीड Sarkaghat से कम आई है तो इसका एकमात्र जो बड़ा कारण है वो हमारे लोगों ने काम नहीं किया है। कुछ लोग ओवर कॉन्फिडेंस में गए हैं और कुछ लोग इस तरह से पार्टी के अगेंस्ट काम किया है ताकि आ, हमारे विधायक साहब की छवि नीचे जाए। हम जो पार्टी के लिए काम कर रहे हैं, जैसे मैं जिला परिषद होते हुए पार्टी के लिए काम कर रहा हूँ, तो हम लोगों को नीचे दिखाने के लिए उन्होंने इस तरह से काम किया कि ये लोग आगे ना आ पाएँ। तो इस तरह से काम हुआ है, उसके प्रूफ हमारे पास है। उसको अब जब मर्जी चाहे हमारी प्रदेश सरकार और भारतीय जनता पार्टी के पदाधिकारी हमारे से बात करेंगे तो उसके हम उनको विजुअल्स देंगे।
मतलब आने वाले समय में Sarkaghat बीजेपी में बड़ी खलबली की आशंका, उम्मीद की जा सकती है।
नहीं, ऐसा मुझे नहीं लगता। हम सब लोग जो Sarkaghat से भारतीय जनता पार्टी की जो एक टीम है उसको फिर से रिग्रुप करेंगे। कुछ जो हमारे बीच में मिसअंडरस्टैंडिंग्स हैं वो उसको बैठ के हम इसको सही करेंगे और आने वाले समय में फिर से भारतीय जनता पार्टी जिस तरह से Sarkaghat में परचम लहराती आई है, आने वाले इलेक्शन में भी भारतीय जनता पार्टी का ही यहाँ से परचम लहराया जाएगा।
सही करेंगे।
कुछ एक लोग जो हमारे होते हुए हमारे साथ नहीं है, ठीक है, उनके उनके लिए पार्टी की तरफ से काम किया जाएगा, पार्टी उन पर सोचेगी क्या करना है उनको, तो अगर वो भी हमारे साथ हो जाए तो वेल एंड गुड है। अगर इस तरह के लोग ना भी हमारे साथ हो तब भी उसमें हमें पार्टी के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है।
डेवलपमेंट से की अगर हम बात करें तो अभी दो तीन महीने पहले यहाँ पे मुख्यमंत्री साहब की जनसभा हुई थी गोंटा पंचायत में और उन्होंने एक मिनी सचिवालय, पॉलीटेक कॉलेज और साथ ही साथ हेलीपैड की घोषणा। हेलीपैड तो खैर गोंटा पंचायत में ही उनका प्रस्तावित है। इसकी काफ़ी चर्चा हो रही है कि पॉलीटेक की भूमि कहाँ मिलेगी और ऐसा लोग कह रहे हैं कि आप चाह रहे हैं कि वो इस तरफ रहे, भदरवाड़ वाले इलाके में रहे, तो इसके ऊपर क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, सबसे पहले तो इलाका भदरोता के लिए बहुत बड़ी बात है, it's self a big thing कि जिस इलाका भदरोता को कभी कोई पूछता नहीं था, पिछले दो महीने में माननीय मुख्यमंत्री जी यहाँ खुद आए हैं और जो हमारी चार पांच डिमांड्स बड़े समय से चलती आ रही थी, पॉलिटेक्निक कॉलेज हम करीबन करीबन तीस साल से मांग रहे थे, तो हमें नहीं मिल रहा था। सबसे बड़ी सौगात माननीय मुख्यमंत्री जी ने दी है और मेरे चाहने ना चाहने से कुछ नहीं होगा। ज़मीन जहाँ भी मिलेगी, चार पाँच जगह हम देखेंगे और जहाँ डिसाइड होगा, जहाँ पे सरकार डिसाइड करेगी, जहाँ पे वो जगह भी उपयुक्त होनी चाहिए, वहाँ पे बनाया जाएगा। मेरी चाहे भदरवाड़ में बन जाए, गाहर में बन जाए, जमनी बन जाए, थौना बन जाए, बनेगा इलाका भदरौता में। तो मेरे लिए इलाका भदरौता एक ही है, मैं इसको एक ही नज़र से देखता हूँ, कोई किसी को कोई प्रायोरिटी नहीं है।
मतलब आप कहीं भी बन जाए आप उसके लिए एग्री हैं।
दूसरी हाँ कोई मुझे कोई इशू नहीं है। दूसरी एक मिनी सचिवालय, बड़े समय से हम देखते आ रहे थे कि किसी प्राइवेट घराने में सारे सरकारी ऑफिस चल रहे थे। मैंने जिला परिषद चुनाव जब हुआ था उस समय पब्लिक से मैंने वादा किया था, प्रॉमिस किया था कि अगर इलाका भदरौता के ये जो सरकारी ऑफिस प्राइवेट लोगों के घर में चल रहे हैं और प्राइवेट आदमी अधिकारियों को लताड़ते हैं, तो मैंने इस तरह से बोला था कि हम एक यहाँ पे मिनी सचिवालय खोलेंगे। मैंने माननीय मुख्यमंत्री जी से बात करी, माननीय कर्नल इंदर सिंह जी के साथ बात की, माननीय ठाकुर महेंद्र सिंह जी के साथ बात की। मैं धन्यवाद करता हूँ, इन सब ने हमारी बात को माना और बहुत ही बेहतरीन मिनी सचिवालय आपकी भद्रवाड़ पंचायत में अभी बनने वाला है दोपी में। साथ ही साथ इसके मैं एक और आपको इनपुट दिलाना चाहता हूँ जो शायद आपको नहीं पता हो, क्षेत्र की जनता को नहीं पता हो। बड़े समय से एक डिमांड थी कि इलाका भदरौता में एक पुलिस स्टेशन हो, एक पुलिस चौकी हो। तो कुछ ही समय में आ, हमारे इलाका भदरौता में और हो सकता है भद्रवाड़ पंचायत में ही पुलिस चौकी वहाँ पे खुल जाए। उसकी औपचारिकताएं सब ऑलमोस्ट पूरी हो गई है, थोड़ा सा रह रहा है। आने वाले समय में एक पुलिस स्टेशन भी इलाका भदरौता में होगा।
अच्छा।
रेस्ट हाउस हमारे इलाका में नहीं थे, जो थे उनकी हालत ख़राब थी।
हालत ख़राब।
तो हमने एक बड़ा ही बेहतरीन आईपीएस का रेस्ट हाउस चौरी और थोना पंचायत के बीच में बड़ा सुंदर भव्य एक रेस्ट हाउस हमारा यहाँ पे बन रहा है।
हम्म हम्म।
हमारा यहाँ पे अटल आदर्श विद्यालय बन रहा है। जिस इलाका भदरौता को कोई नहीं पूछता था, अब वो बुलंदियाँ छू रहा है। मैं धन्यवाद करता हूँ सभी पार्टी के कार्यकर्ताओं का जिनकी आवाज़ सरकार तक पहुँची है और सरकार ने हमारी इस बात को माना है।
जी। आप इतना ज़्यादा एक्टिव रह रहे हैं और पीछे भी मैंने आपसे सवाल पूछा था और अब फिर से वो सवाल पूछने का समय आ गया है। आप बहुत ही बम्पर वोटों से आप जिला परिषद का इलेक्शन जीते थे, वो भी अपने में एक रिकॉर्ड था। अभी आने वाले टाइम में नेक्स्ट ईयर इलेक्शन है यहाँ पे और ऐसा उम्मीद की जा सकती है कि भद्रोता को रिप्रेजेंट, पहली फ़र्स्ट टाइम भद्रोता को रिप्रेजेंट करने के लिए एक शख्स जो है वो उनको टिकट मिल सकता है। कितना, कितनी दावेदारी आपकी कितनी, आप क्या मानते हैं, कितनी मजबूत है आपकी दावेदारी नेक्स्ट ईयर टिकट मिलने के लिए?
देखिए, टिकट देना, टिकट मिलना, ये सब पार्टी के हाथ में होता है। जो पार्टी कहीं चलेगी, जिस रास्ते पे पार्टी चलेगी, हम उस रास्ते पे चलेंगे। मैंने कभी भी कोई भी काम इस तरह से नहीं किया कि मुझे कोई टिकट मिले। मैंने कभी टिकट नहीं मांगा है। टिकट मांगने का अभिप्राय यह है कि जो अपने लिए टिकट मांगता है, मतलब वो अपने लिए कुछ करना चाहता है। अगर प्रदेश सरकार को लगेगा, क्षेत्र की जनता को लगेगा कि मैं इस काबिल हूँ, और तो इसका पूरा जो पार्टी को अगर कहीं लगेगा कि मैं इसके काबिल हूँ तो पार्टी टिकट देगी तो हम इलेक्शन लड़ेंगे, नहीं तो हमारे माननीय विधायक साहब कर्नल इंदर सिंह जी हैं, हम उनके साथ पहले भी थे और आगे भी रहेंगे। लेकिन अगर प्रदेश सरकार चाहेगी, भारतीय जनता पार्टी चाहेगी और प्रदेश की जनता चाहेगी, अगर रिप्रेजेंट करने का मौका मिलेगा तो ज़रूर करेंगे।
हम्म। आपके क्या प्राथमिकताएँ फिर इलाके को लेके? क्योंकि जब आप अगर इलेक्शन कल को लड़ते हैं तो यहाँ के मैं देखता स्पोर्ट्स में आपकी काफ़ी रुचि है। उसको लेके हम कुछ नई उम्मीद यहाँ के युवा कर सकते हैं, कुछ स्टेडियम वगैरह या स्पोर्ट्स की कोई और फैसिलिटीज़ यहाँ पे खुल सकती हैं, जिम्स खुल सकते हैं, वैसी उम्मीद की जा सकती है। और क्या आपका इस पूरे एरिया को की डेवलपमेंट को लेके विजन है?
देखिए, सर्वप्रथम तो मैं खेल बैकग्राउंड से हूँ, Himachal प्रदेश कुश्ती संघ का अध्यक्ष भी हूँ और वको इंडिया किक बॉक्सिंग फेडरेशन का राष्ट्रीय उपाध्यक्ष भी रह चुका हूँ। तो सर्वप्रथम जो मेरी प्रायोरिटी रहेगी वो हमारे जो बच्चे यहाँ के खेल के लिए बहुत अच्छे हैं, उन बच्चों को प्लेटफॉर्म देने की है। अगर हमारे बच्चे, मैं कई जगह जाता हूँ, क्रिकेट ट्रॉफीज़ देखता हूँ, वॉलीबॉल की देखता हूँ, प्रतिभा की कमी नहीं है, लेकिन प्लेटफॉर्म नहीं मिल पाता। तो हम अपने बच्चों के लिए प्लेटफॉर्म देने के लिए जितना अच्छा होगा स्टेडियम्स का, और जैसे आप देख ही रहे हैं मेरे ग्राम पंचायत पिंगला में अब मैंने अपनी चार बीघे ज़मीन जो मेरे हिस्से में आई थी वहाँ पे एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर का भव्य स्टेडियम बन रहा है। तो खेलों का प्रोत्साहन देना प्रथम हमारा रहेगा। साथ ही साथ इसके हमारे एजुकेशन का जो सिस्टम है उसको ठीक करना अत्यंत आवश्यक है।
आप क्योंकि एचआरटीसी डेवलपमेंट अथॉरिटी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर भी हैं और ये सवाल आपसे पूछना वाजिब रहेगा। अभी एक रिसेंटली एक कंट्रोवर्सी यहाँ पे आई है कि सरकाघाट की काफ़ी बसें जो हैं वो धर्मपुर डिपो में लगा दी गई हैं, वहाँ का स्टाफ भी वहाँ पे ट्रांसफ़र कर दिया गया है। काफ़ी रोष है यहाँ लोगों में भी, विपक्ष इस मुद्दे को काफ़ी अच्छे तरीके से भुना रहा है। इस पे क्या कहना है कि इस तरीके की एक नाइंसाफ़ी हो रही है क्या सरकाघाट के साथ?
देखिए, विपक्ष के जो भी नेता इस बात को लेकर लोगों को गुमराह कर रहे हैं, उनसे मेरी गुजारिश है कि हमारी सीधी सादी पब्लिक है, उनके साथ इस तरह का खिलवाड़ मत करें, उनको गुमराह मत करें। मैं भी सरकाघाट का हूँ, सरकाघाट की भूमि से बहुत प्यार है। हम क्यों चाहेंगे कि हमारी बसें उधर जाएं? देखिए, जब एक घर में दो भाई होते हैं तो जब उसकी ज़मीन, उनकी ज़मीन का बंटवारा होता है तो बराबर बराबर होता है। ऐसा तो नहीं होता कि एक को आधी दे दी और एक को पचहत्तर परसेंट दे दी, आधा आधा बंटवारा होता है। धर्मपुर क्षेत्र में डिपो बना, सरकाघाट का ही हिस्सा धर्मपुर था पहले, तो ये पहले से ही डिसाइडेड था कि अगर धर्मपुर में जो डिपो बनेगा वो सरकाघाट के ही जो उस साइड के धर्मपुर क्षेत्र की जो बसें हैं वो उनको वहाँ सेंट्रलाइज किया जाएगा। मैं आपको इसको विस्तृत में बता देता हूँ। धर्मपुर डिपो जो अभी स्टार्ट हुआ है उसमें जितनी बसें और जितना स्टाफ किया है उससे सरकाघाट को कोई नुकसान नहीं है। सरकाघाट का कोई एक भी रूट बंद हुआ हो तो कोई भी विपक्ष का नेता मेरे से आके आमने सामने डिबेट आके करके कर सकता है। कौन सा रूट हमारा बंद हुआ है? हमारे सब रूट चल रहे हैं। खाली फ़र्क इतना है कि जो धर्मपुर के रूट चल रहे थे वो उधर के रूट उधर सेंट्रलाइज कर दिए हैं और यहाँ के रूट सरकाघाट के यहीं सेंट्रलाइज है। और ये जो बड़ी लंबी लंबी लिस्टें दे रहे हैं कि कर्मचारियों की ट्रांसफ़र होगी, ये सब लोगों को बेवकूफ़ बनाने का काम कर रहे हैं और कुछ नहीं है। ये कर्मचारी पहले ही ट्रांसफ़र कर दिए गए थे, जिनके अभी जो पक्के तौर पे ऑर्डर अभी हुए हैं, पहले उनके टेम्परेरी ऑर्डर थे, पक्के तौर पे ऑर्डर अभी किए हुए हैं उनके, वो आदमी पहले से ही वहाँ के लिए काम कर रहे थे। तो अगर सरकाघाट में दो डिपो बनते हैं तो सरकाघाट के ही एम्प्लॉय दो हिस्सों में बंटेंगे। अगर सारे एम्प्लॉय सरकाघाट में ही आ जाएं, बसें सब उधर चली जाएं तो सरप्लस स्टाफ हो जाएगा। तो इस तरह से सरकार को भी इसका नुकसान होता है। हम्म। मुझे नहीं लगता कि सरकाघाट का कोई रूट बंद होता है। अगर कोई रूट हमारा बंद होता है तो हमारे से बात करें, हम उसको उस रूट को तुरंत चलवाएंगे या नया रूट वहाँ पर डलवाएंगे। तो लोगों को भ्रमित किया जा रहा है अपनी राजनीतिक रोटियां सेकने के लिए। हम्म। कोई यहाँ पे अलग अलग पार्टियों के लोग, कुछ निर्दलीय लोग, कुछ कांग्रेस के लोग इस बात को लेके मुद्दा बना रहे हैं, पब्लिक को गुमराह कर रहे हैं, पब्लिक को इकट्ठा कर रहे हैं। हमारे गांव की महिलाएं, हमारी बहनें, उनको जिस तरह से समझाते हैं वो समझ जाती हैं, लेकिन जो सही बात है, तथ्यों पे आधारित बात है, वो मैंने आपको बताई है।
जी, जब आप इलेक्शन जीते थे, लास्ट सवाल है मेरा, जब आप इलेक्शन जीते थे जिला परिषद का इस साल की शुरुआत में, उसके बाद बहुत एक कंट्रोवर्सी कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट्स आई थी आपके खिलाफ भी, फेसबुक पे काफ़ी लोग लिखते रहते थे, आप भी उनका जवाब देते थे, फिर आप खुद भी उस कंट्रोवर्सी में फंस गए। लोग कहने लगे कि इतने बढ़िया मार्जिन से जीते हैं, पूरा इलाका इलाका वासियों का इनको सपोर्ट मिला है, पर इस प्रकार की आप बातें लिख देते हैं कि जो मतलब उन्हीं के, जिसे कहते हैं कि जैसे हम टीनेजर्स या जो कॉलेज के लड़के होते हैं उस प्रकार से आप कुछ भी लिख देते थे आप भी, तो वो क्या कौन सा दौर था? अभी बंद हो गया है कि अभी भी जारी है वैसा?
देखिए, कुछ तो लोग हैं कहते, लोगों का काम है कहना, पर साथ ही साथ मैं आपको एक बात और भी बताना चाहता हूँ कि मैं उन पॉलिटिशियंस में नहीं हूँ, उन राजनेताओं में नहीं हूँ जो बिना मतलब से गाली सुने। हमने क्षेत्र के लिए काम किया है, लोग सरकार से लाके पैसा देते हैं, हम अपनी जेब से लेके पैसा दिया है, करीबन 200-300 बहनों की शादी अपनी जेब से लेके दी है। कितने सारे क्रिकेट टूर्नामेंट में जाते हैं, प्लेयर को प्रोत्साहित करते हैं, कितने सारे स्कूल में जाते हैं, कितने सारे स्कूल इलाका बदरोता में पूरे सरकाघाट क्षेत्र में है जो मैंने अपनी जेब से पैसे दे के बनवाए हैं। तो मैंने कोई सरकार से पैसे लेके नहीं बनवाए हुए हैं। और दूसरी बात, राजनेता गाली वो सुनता है जिसको राजनीति का प्रलोभ होता है, जिसको लालच होता है, जिसको सीट का लालच होता है। मुझे कोई राजनीति की कोई बड़ी सीट का कोई लालच नहीं है। हम सही के लिए लड़ते हैं और सही के लिए लड़ते भी रहेंगे आगे भी। और कोई हमारे लिए गलत लिखेगा तो गलत सुनना भी पड़ेगा।
और इतने आपके दुश्मन होने का क्या कारण है?
देखिए, उनकी नज़रों में मैं दुश्मन होऊंगा उनका, पर मेरी नज़रों में तो सब एक है। मैं अपनी नज़र में किसी को दुश्मन नहीं मानता। देखिए, राजनीतिक दुश्मनी हो सकती है, पर ऐसे एक व्यवहारिक अगर पर्सनल अगर मैं चाहूँ तो इस तरह की मेरी दुश्मनी किसी के साथ नहीं है। राजनीतिक दुश्मनी सबकी होती है, उनकी अपनी विचारधारा है, मेरी विचारधारा अलग है। पर मैं चाहता हूँ कि जिस तरह से कुछ लोग पर्सनल अटैक करते हैं, इस तरह से किसी को पर्सनल अटैक नहीं करना चाहिए। आप ठीक है, आपकी नीतियों पे अटैक किया जा सकता है, आपकी विचारधारा पे अटैक किया जा सकता है, पर किसी को पर्सनल, किसी की फैमिली को लेके जो अटैक करते हैं, इस तरह की ओछी राजनीति नहीं करनी चाहिए, मेरा ये मानना है। और मैं किसी को कभी भी पर्सनल अटैक नहीं करता हूँ, मेरे लिए सब मान्य है, सम्माननीय है।
लेकिन आप भी मतलब काफ़ी कुछ लिख देते थे तो आपको लगता नहीं कि सोशल मीडिया पे इस प्रकार से बयानबाजी करना एक आपका जो अपना कद है या आपका जो एम्बिशंस हैं आगे राजनीति को लेके उसके बीच में एक रोड़ा है और ये ऐसा मतलब this is kind of immaturity इसको कह सकते हैं तो आपको कहीं ना कहीं बचना चाहिए उस चीज़ से।
नहीं, you can you can जज it like immaturity, but for me अगर कोई किसी के लिए गलत लिख रहा है और मुझे लगता है कि ये ऐसे नहीं है, इसका सही है, तो मैं उसका आंसर देता हूँ। लेकिन मैंने अब थोड़ा सा एक लिस्ट बना ली है, कुछ इस तरह से करीबन करीबन दस बारह फेसबुक के यहाँ पे एम एल ए जिसको मैं कह सकता हूँ, फेसबुक के एम एल ए हैं, जिनका काम यही होता है सिर्फ चंद्रमोहन शर्मा को टारगेट करना। तो देखिए, अगर कोई आदमी आगे जा रहा है तो टारगेट तो उसी को किया जा सकता है, उसके उनके जो नीचे हैं, उनके जो दायरे में है, उनको टारगेट कभी कोई नहीं करता। जो आगे बढ़ रहा है उसको तो टारगेट होना ही पड़ेगा, पर क्योंकि अगर पेड़ में अगर फल लगे हैं तो पत्थर उसी पेड़ को पड़ेंगे, सूखे ठूंठे पे तो पत्थर नहीं पड़ेंगे। तो मैं उनको इग्नोर करने की कोशिश करता हूँ। हाँ, पहले थोड़ी सी गलतियाँ हुई, नया नया हूँ राजनीति में, अभी सीख रहा हूँ, सीखने के दौर में हूँ।
हम्म, चलिए अब ये भी एक बड़प्पन है कि अपनी गलतियों को मानना और उसे मान के आगे बढ़ते जाना। ये थे चंद्रमोहन शर्मा जी हमारे साथ और बड़ी बेबाकी से इन्होंने सारे सवालों के जवाब दिए यहाँ पे और अब आगे भी इनके कार्यक्रम है तो हमारे भी कुछ कार्यक्रम है तो अब हम अपने रास्ते चलेंगे और चंद्रमोहन जी अपने रास्ते। तो सर बहुत बहुत शुक्रिया आपने इतने बिजी शेड्यूल में से और इतनी हसीन वादियों मैं पहली बार आ रहा हूँ वैसे मैं बताऊँ मेरा मेरा ही इलाका में ज़्यादा रहा नहीं खैर यहाँ पे। तो लेकिन इसमें बहुत यहाँ पीछे एक मंदिर भी था बहुत ही खूबसूरत पत्थर के ऊपर मंदिर है। तो बहुत ही खूबसूरत इलाका है आपका मैं आपको बताऊँ तो।
जी, हमारा इलाका भी बहुत खूबसूरत है और मेरे इलाका वासी भी बहुत खूबसूरत है।
<laughs> जी।
बहुत बहुत धन्यवाद, आपने भी हमें इस काबिल समझा, आपने समय दिया। आपकी Pole Star टीम को मैं बधाई देता हूँ।
Thank you thank you thanks a lot और इस इंटरव्यू को के बारे में क्या सोचते हैं आप? चंद्रमोहन जी के बारे में क्या विचार हैं जो इलाका वासियों कमेंट करें सरकाघाट वासी कमेंट करें इनके विजन के लिए। और साथ ही साथ इसे शेयर कीजिए। अगर आप फेसबुक पे हमारा ये इंटरव्यू देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो या लाइक करना ना भूलिएगा। और अगर आप यूट्यूब पे हमारा ये इंटरव्यू देख रहे हैं तो यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।
मैं गुजारिश करूंगा सभी दर्शकों से कि जितने भी लोग इसको व्यू करेंगे इसको ज़रूर शेयर करें। हमारा अपना Himachal प्रदेश का न्यूज़ चैनल है और सबसे बढ़िया है, तो जितने भी दर्शक इसको देखें, मैं सबसे गुजारिश करूंगा कि ना कि मेरा जो मेरी आज की स्टेटमेंट है इसको, बल्कि जितने भी इनके ये समय समय पर माननीय धूमल साहब के इन्होंने इंटरव्यू लिया था, अभी माननीय मुख्यमंत्री का भी इन्होंने इंटरव्यू लिया है, तो इनके न्यूज़ चैनल को के जितने भी कमेंट्स आते हैं आप सबको शेयर किया करें।
सीएम साहब। <laughs> जी sir, thank you, thanks a lot sir.
धन्यवाद।
Facebook पर Pole Star Himachal का पेज लाइक करें और यूट्यूब पर हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें।